बहुत तरीके की egg curry आपने बनाई होगी, कभी बिहारी स्टाइल, कभी रेस्टोरेंट स्टाइल, कभी स्ट्रीट स्टाइल, कभी ओडिया स्टाइल भी बनाकर देखिए। आज हम बिल्कुल authentic Odia style egg curry बनाने वाले हैं। पहले तो आप सभी को मेरे चैनल होमीज कुकिंग में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं, टाइम बर्बाद ना किए हुए। तो अब हम लेंगे कढ़ाई में थोड़ा सा सरसों के तेल। अब हम इसमें डाल देंगे सारे साबुत गरम मसालों को और इसे हम तीस सेकेंड के लिए ही भून लेंगे। गरम मसालों में मैं यहाँ पर इलायची, बड़ी इलायची, दालचीनी, लौंग ले रही हूँ। अब हम इसमें डालेंगे तीन से चार मीडियम साइज़ के प्याज, वो भी स्लाइस स्लाइस कटा हुआ, बहुत बारीक से काट कर इसमें हम डालेंगे। प्याज थोड़ा सा भुनने के बाद अब हम इसमें डाल देते हैं एक साबुत लहसुन और अब हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भून लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे दो टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे हम अच्छे से भून लेते हैं जब तक मसालों से इसका ऑयल रिलीज ना हो जाए। यहाँ पर हमारा मसालों से ऑयल अच्छे से रिलीज हो चुका है, प्याज भी अच्छे से मेल्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे दो टमाटर की प्यूरी। आप चाहे तो टमाटर को चॉप करके भी डाल सकते हैं, पर प्यूरी डालने से क्या होता है ना, ग्रेवी में थोड़ा सा थिकनेस आता है। पाँच मिनट के लिए इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। स्वाद अनुसार नमक भी हम इसमें ऐड कर देते हैं। टमाटर डालने के बाद नमक डालना भी ज़रूरी होता है, ऐसा करने से बहुत जल्दी टमाटर पक भी जाता है। अब हम इसमें डाल देंगे सारे मसालों को। मसालों में मैंने यहाँ पर हल्दी डाल रही हूँ पहले। पाँच मिनट के लिए ही हम इसे पकने के लिए छोड़ देते हैं लो टू मीडियम फ्लेम पे। पहले इसे हम अच्छे से मिक्स तो कर लेते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए ना दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। एक बार रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना अपने घर में, ना बहुत अच्छा बनेगा। अगर अच्छा बने प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। हम इसमें डाल देते हैं एक टीस्पून के करीब काश्मीरी रेड चिली। ये बिल्कुल तीखा नहीं होता है, इससे अच्छा सा प्यारा सा कलर आएगा करी में। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब हम इसमें डालेंगे वन फोर टीस्पून जीरा पाउडर, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर और वन फोर टी स्पून गरम मसाला पाउडर और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप ग्रेवी का थिकनेस और रिचनेस देख सकते हो। ग्रेवी बहुत अच्छे से पक चुका है, प्याज बहुत अच्छे से गल चुका है मसालों के साथ। अब हम यहाँ पर डाल देंगे आलू को। आप चाहे तो आलू भी स्किप कर सकते हैं, पर हमारे यहाँ आलू मस्ट पड़ता है, सभी को पसंद आता है इसीलिए। और यहाँ पर एक सीक्रेट चीज़ भी हम डालने वाले हैं, यानी कि मिल्क पाउडर। मैं यहाँ पर दो टेबलस्पून मिल्क पाउडर लूँगी और इसमें थोड़ा सा गर्म पानी ऐड करके इसका एक स्लरी बना लेंगे और इसमें धीरे धीरे करके ऐड कर लेंगे। इससे क्या होगा ना, करी बिल्कुल बैलेंस होके रहेगा। इसका जो थोड़ा सा स्वीटनेस है ना, स्वीटनेस और तीखापन मिलने के बाद करी थोड़ा सा बैलेंस होके रहेगा। करी में एक अच्छा सा रिचनेस भी आएगा।
जब तक हमारा ग्रेवी रेडी हो रहा है तो तब तक हम एग को भी अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। पहले हम अच्छे से एग को बॉईल करने के बाद इसे हम पील आउट कर देंगे और एक भी हम इस तरह से चीरा मार लेंगे। ऐसा करने से क्या होगा ना, एग के अंदर तक भी मसाला जाएगा। हर बार क्या होता है ना, जब भी हम egg curry बनाते हैं, एग का टेस्ट बिल्कुल ब्लांड ही रहता है, क्योंकि एग के अंदर कोई मसाला ही नहीं जाता है, बिल्कुल ब्लांड टेस्ट आता है। पर ऐसा करने से क्या होगा ना, एग के अंदर मसाला भी जाएगा। अब हम इस एग को सरसों के तेल से भून लेंगे। लास्ट में हम थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा ही लाल मिर्च पाउडर डालकर इसे फिर से भून लेते हैं। ध्यान रखिए, एक थोड़ी देर भूनने के बाद ही आप इस सारे मसालों को ऐड करना। अगर पहले से ही आप तेल में एग को डालने के बाद मसाला ऐड करेंगे ना, ये पाउडर मसाला होता है तो मसाला जल भी सकता है और एक जला हुआ स्मेल आएगा, एग से बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। अब हम सारे एग को जो ग्रेवी हमने पहले से बना कर रखे थे उसमें डालकर इसे अच्छे से मिला लेंगे और उसी पैन में थोड़ा सा गर्म पानी डालकर इसमें डाल देते हैं। अब हम थोड़ा सा कसूरी मेथी लेंगे, इसे हाथों से क्रश करके इसमें डाल देंगे। आप देख सकते हो करी का टेक्सचर, कलर और रिचनेस बहुत ही टेस्टी बनेगा दोस्तों। एक बार इसी तरीके से egg curry बनाकर तो देखिए, सभी आपके तारीफ करते हुए नहीं थकेंगे। अब हम इसमें गर्मा गर्म पानी ऐड कर देते हैं। मैं यहाँ पर दो हरी मिर्च भी ऐड कर रही हूँ, अगर आपको तीखा पसंद नहीं आप इसे स्किप भी कर सकते हो। 10 मिनट हम लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे उबलने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद आप देख सकते हो हमारा करी का टेक्सचर बिल्कुल ठीक है। इसी थिकनेस की हमें ज़रूरत थी, इसे ज़्यादा थिक और अब नहीं बनाएंगे। गैस हम ऑफ कर लेंगे। लास्टली फ्रेशली धनिया के पत्ते इसमें डाल देते हैं। तो चलते हैं egg curry परोसने के लिए। आप देख सकते हो कितना टेम्पटिंग दिख रहा है। आप इसे पराठा, रोटी या फिर राइस किसके साथ खाना पसंद करोगे, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। क्या आपको भी egg curry खाना पसंद है, मुझे एक बार ज़रूर कमेंट करके बताना। इसी तरह से egg curry बना कर तो देखिए दोस्तों, आपको बहुत पसंद आएगा। हमारे घर तो सभी को बहुत पसंद है egg curry. एक बार तो आप बनाएं तो आप मुझे कमेंट करके भी बताना बिल्कुल भी मत भूलना कि इसका टेस्ट आपको कैसा लगा। ऊपर की तरफ थोड़ा सा फ्रेश धनिया के पत्ते को हम गार्निश कर देते हैं। इसे देखने में अच्छा तो लगेगा और टेस्ट भी अच्छा रहता है धनिया पत्ते की। तो चलते हैं गर्मा गर्म सर्व करने के लिए। कई तरीके की आप egg curry बना चुके हैं, एक बार ओडिया स्टाइल में egg curry बना कर देखिए, सभी को पसंद आएगा। Thanks for watching.